प्रिये बेहनों और भाईयों, बेटे और बेटियों, हम सब मिलकर कोरोना के खिलाफ युद्ध लड़ रहे हैं रहत की बात ये है, कि अब लगातार, पॉजेटिविटी रेट कम होता चला जा रहा है, 22 अपरेल को पॉजेटिविटी रेट जहां 24 दसम्लब दोनों प्रिश्चत था, ये घड़ते घड़ते, आज 25 अपरेल को 23 दसम्लब 01 परसेंट हो गया एक और रहत की बात है, कि अब जा संक्रमत होने वाले भाई और बहनों की संख्या लगवग इस्तिर है, 13,000 के आसपास बनी हुई है, वहीं स्वस्थ होके घर जाने वाले भाई और बहनों की संख्या तेजी से बढ़ी है 19 अपरेल को ये संख्या 6,836 थी, 25 अपरेल को बढ़के 11,324 हो गई लगातार स्वस्थ होने वालों की संख्या बढ़ रही है, रिकवरी रेट हमारा बढ़ता चला जा रहा है लेकिन अभी लंबी लड़ाई बाकी है, और याद रखिये, ये जो रिकवरी रेट बढ़ी और पॉजिटिविटी रेट कम हुआ, इसका सबसे बढ़ा कारण है आपका सहयोग कोरोना कर्फियू, कोरोना से लड़ाई, घर के बाहर निकल के नहीं जीती जा सकती, कोरोना से लड़ाई, हम घर पर रहकर ही जीत सकते हैं, हम घर पर रहे, इसलिए संक्रमन की दर अब घटती और है आप सबसे, मैं निविजन करना चाहता हूं, यह सहयोग लगातार आवस्यक है, धैरी और सहयम से, हम को इस लड़ाई को लड़ते रहना है, मेरी प्रार्थना है, कि हमारे गाउं में, अगर किसी महले में, कुछ घरों में, संक्रमन है, तो एक माइक्रो कंटेन्मेंट एरिय बना दीजिए, उस इलाके को अलग करके, वहां रहने वाले भाई वेहनों की आवसक्ता, हम घरों में पूरी कर देंगे, लेकिन वह वहां से बाहर ना निकले, ताकि संक्रमन को फैलने से, हम रोक सकें, अगर हमारे सहर में, किसी कॉलोनी में, किसी महले में, संक्रमित भाई और बहनों की संख्या जादा है, तो वहां, माइक्रो कंटेन्मेंट एरिया बनाके, मतलब उतने इलाके को कंटेन्ड करके, हम संक्रमन को बाहर फैलने से रोक दें, ये सहयोग, अत्यंत आवसक है, और इसलिए माइक्रो कंटेन्मेंट एरिया बनाने की नीति भी, इस व्यथा होना, बहुत स्वाभाविक है, लेकिन कई बार ये देखा गया है, कि बड़ी संख्या में, पॉजिटिव पैसेंट के साथ, परीजन अस्पताल आते हैं, मैं आप से निवेदन करना चाहता हूं, इसके कारण, एक और आप स्यम संक्रमित हो जाते हैं, तो आप खु कि किसी का आना परीजन के साथ आवसक है, तो कोरोना गाइड लाइन का पालन करते हुआ आए, ज्यादा संख्या में लोग बिलकुल ना आएं, और अस्पताल में तो संक्रमित को भरती करवाने के बाद, बार्ड में कतई ना जाएं, बिलकुल ना जाएं, आप अगर कोरोन पॉजिटिव पैसेंट्स के बार्ड में अंदर जाएंगे, तो आप स्यम संक्रमित हो जाएंगे, इस से संक्रमित और बढ़ेगा, और गहराएगा, इस समय हमको संक्रमित बढ़ाने में योगदान नहीं करना, संक्रमित रोकने में योगदान करना है, हर संबभ प्रयास हम कर रहे हैं व्यवस्थाएं बनाने का कई वार जब बड़ी संख्या में संक्रमित भाई बहन आते हैं तो व्यवस्थाएं छोटी पढ़ने लगती है तकलीफ स्वाभाविक है मेरा मन भी बहुत व्यथित होता है लेकिन इसके बाब जूर हम पूरी ताकत से व्यवस्था बना का इसमें पूरा सही होग मिल रहा है अब तो बायू से ना के बिमानों से खाली टेंकरों को गंतब्वे तक भेजा जा रहा है जामनगर हो या दूसरे इस्थान हो ताकि वहां पहुंच जाए जल्दी समय बचे और वहां से भरके फिर बाई रोड आ जाए रेमिडिस्वेर कोई कमी नहीं छोड़ेंगे लेकिन इसके बाद भी अगर असुधा होती है तो मैं चमा चाहता हूं कोई कसर व्यवस्था बनाने में नहीं छोड़ेंगे हम सब मिलके लड़ेंगे और इस ललाई को जीतेंगे एक तरफ जहां हम सब मिलकर महामारी से लड़ रहे हैं वहीं दूसरी तरफ इन कच्छाईयों वाले समय में आपका जहान भी चलता रहे इसकी कोससें भी हम लगातार कर रहे हैं मदप्रेश सरकार ने तीन मईने का रासन निसुल्क दैने का फैसला किया है मानी प्रधान मंत्री जी ने भारत सरकार ने भी दो मईने का रासन मई और जून का निसुल्क दैने का फैसला किया है निसुल्क रासन के साथ साथ हमारे तो स्ट्रीट बेंडर है क्या वो सहरी हो फुट पाथ पर सामान बैचने वाले छोटा मोटा कारवार करने वाले या ग्रामीन छेत्र के हो उनके खाते में भी एक हजार रुपया डालने का हमने फैसला किया है जल्दी ही किसानों के खाते में मुख्ध मंत्री किसान कल्यान योजना की निधी की एक किस्त भी डाली जाएगी जनता को राहत देने के हर संभव उपाए हम लगातार करते रहेंगे लेकिन एक बात और ध्यान रखिये गा इस लडाई में अगर हमारे सेना पती कोई है तो वो सेना पती है डॉक्टर्स पेरा मेडिकल स्टाफ हमारी नर्स बहने हमारे बाइड़ वाएं ये अपनी जान हतेली पे रखके अपनी जान जोखिम में डालके ये इस लडाई को लड़ रहे हैं इनका सम्मान कीजिए इनका मनोबल बढ़ाईए इनकी हम्मत बढ़ाईए इनका होसला बढ़ाईए ताकि दुगने उत्साह से ये आपकी सेवा में लगें संक्रमितों को स्वस्थ कर सकें इनके साथ असोवनी व्योहार कतई नहीं होना चाहिए आईए मेरे बहनों और भाईयो मिलके हम इस लडाई को लड़े मेरा विश्वास है कि जो रणनीत ही हमने बनाई है उस पर अगर हम ठीक ढंग से चलते रहे तो निश्चित तोर पर करोना हारेगा हम जीतेंगे बहुत बहुत धन्यवाद ममी देका मेरा न्यूपोर्ण हम परे दर्वाजा कोल दे कबाडी वली होगी कबाडी वली परे संग्लासेस एरिंग बैक सांडल्स इसब तो मेरे हैं है नहीं थे ठूट गे तो तूने तो पेग दिये और मैंने चिपका लिये ओनो ओ यास फेको नहीं ज कर दो